तो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट का आया है सख्त आदेश, सुन लो सभी बड़ी खबर आ गई है। इस वीडियो में जानेंगे खबर को विस्तार से। अगर आप रोज़ हरियाणा की ताज़ा खबरें सबसे पहले पाना चाहते हैं तो भी आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो बता दें कि पानीपत में बच्ची से दुष्कर्म करके हत्या करके मामले में वहीं दो दोषियों को फांसी की सज़ा, जिसमें से हाई कोर्ट ने लगाई है रोक। तो पानीपत में दुष्कर्म करके हत्या के मामले में अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश सुमित गर्ग की कोर्ट ने दो लोगों को 18 फरवरी को फांसी की सज़ा सुनाई थी। बुधवार को पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने फांसी की सज़ा और एक लाख नब्बे हज़ार रुपये जुर्माने पर रोक लगाई है। एक बालिया बयान पर सज़ा ये दी गई थी, जिसमें हाई कोर्ट ने चुनौती दी थी कि यह फैसला गैर कानूनी फैसला है। संविधान हरियाणा लीगल सर्विस अथॉरिटी की ओर से दोषी पक्ष के एडवोकेट मोहम्मद आजम ने बताया कि याचिकाकर्ता ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। इसमें कहा गया था कि दोनों को बच्ची के मामा के सामने एक बालिया बयान पर सज़ा दी गई है, जो गैर कानूनी है। फांसी की सज़ा व जुर्माने पर रोक लगाई जाए और सज़ा सुनाने वाले जज ने रेफरेंस बनाकर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भेजा है कि फांसी की सज़ा की अनुमति दी जाए। हाई कोर्ट ने सरकार को नोटिस जारी किया है, फांसी की सज़ा व जुर्माने पर रोक लगा दी है। बता दें कि यह मामला मतलौदा थाना क्षेत्र के गांव में 12 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म के बाद गला घोंट कर हत्या भी की गई। इसके बाद भी सौ के साथ दुष्कर्म करने के दो दोषियों को अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश सुमित गर्ग ने सजाए मौत सुनाई थी और न्यायालय ने कहा कि दोषियों ने बच्ची के कपड़े जलाकर शव को तालाब में फेंक करके साक्ष्यों को नष्ट करने का भी प्रयास किया है। इससे स्पष्ट है कि अपराधियों को अपने इस जघन्य अपराध और उसके दंड की जानकारी थी। न्यायालय ने सज़ा सुनाते हुए कहा कि दोषियों को तब तक फांसी पर लटकाया जाए तब तक वे मर नहीं जाते हैं। दोषियों को वहीं एक लाख नब्बे हज़ार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। तो फिलहाल हाई कोर्ट के द्वारा इस पर यहाँ पर इस फैसले को रोक दिया गया है हाई कोर्ट के द्वारा। ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है। इस वीडियो में इतनी जानकारी। धन्यवाद।